आई एवरिवन, वेलकम टू जे आर टुटोरियर्ज, आएम यूर प्रेंड राहूल जैस्वाल, तो दोस्तो उमीद करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे, एन आपकी स्टडीज भी बैतरीन तरीके से चल रही होगी, तो फटा-फट से यार कॉमेंट करके बताओ कि य यूटूब पे सर्च कर सकते हो, या तो आपके लिए प्लेलिस्ट अवेलेबल है, तो प्लेलिस्ट में जाके आप ढूंड सकते हो, लेकिन अच्छी तरीके से आपकी पढ़ाई जारी रहनी चीए, ठीक है, तो जैसे कि आप जानते कि सब चीज तो आमने पढ़ा रखा है, लेकिन प्रोब्लम सेट हमारा बाखी रहे गया था, तो वो भी अल्मोस्ट देखा जाए, तो 80-90% कम्लेट हो चुका है, क्योंकि एक और बहतरीन चाप्टर का प्रोब्लम सेट फिर से मैं लेकर आ गया हो, और अल्रीड जस्ट कुछी दिन पहले हमने मैच्स वन, यानि एल आपको कोई भी चीजे पढ़नी है, चाहे वो distance formula हो, slope हो, या फिर section formula हो, midpoint formula हो, centroid हो, कोई भी चीज, सभी topics हमने पढ़ा रखे है, YouTube पे search करोगे, हमारे channel का नाम डालके आपको मिल जाएगा, पढ़ाई करते रहे ना, concept is very important, practice set के lecture video सभी चीज अवेलेवले, वो पढ़ाई क से इसको देखते हैं कि कैसे type के questions होते हैं, जो लोग के लिए, मतलब ये chapter नया है बिल्कुल, यानि उन्होंने अगर lecture videos नहीं देखें, जिन्होंने practice set के videos नहीं देखें, तो पहले वो जरूर देखना, तभी आपको ये चीज समझ में आएगा, तो पहले concept clear कर लो, फिर ये problem सेट का वीडियो देखना, ठीक है, साथी में Instagram अगर आप यूज करते हैं, तो फॉलो कर सकते हो, मेरे दोनों ID पे, एक तो परस्नल वाला है, दूसरा, obviously, हमारे official JR Tutorial का, और application पे जरूर से आ जाना, बहुत सारे बच्चे ने application अभी तक डाउनलोड ने किया, प्लीज यहाँ आप support हमें कीजिए, क्योंकि एक अच्छा एक बार जब बच्चे जमा हो जाएंगे, तो बहुत सारे चीज़े हमें आप आपको provide करेंगे, साथी में एक paid batch तो चली रहे, जो एक paid batch है, JR Tutorials application पे, जिसका नामे 10th Standard का विश्वास batch, जिसमें science, math and necessity तीनों एक साथ पढ़ाया जा रहा है, नए वीडियो से, fresh वीडियो से, तो जरूर से देखना, कुछ price है उसका, minimum price, तो जाके देखो, अगर आपको अच्छा लगेगा, affordable लगेगा, quality वीडियो लगेगे, तो जाके जरूर से join कर लेना, लेकिन एक बार visit जाके जरूर कर लो, ठीक है, चले, link description में दिय हुआ है, या फिर directly app store पे, या फिर play store पे search करोगे, जरूर को मिल जाएंगे, वीडियो की शुरुवात करें, चले, तो सबसे बहले जैसे मिन वहला है, कि आपको questions हमें solve करने, तो पहला question जो screen की ओपर आप देख पा रहे होंगे, वो क्या बोलता है, question number one, choose the correct option, यानि कि आप आपको mcqs type की question दिया होता है, जिसमें एक question होता है, उसके 4 option होता है, वो चार option में से एक सही answer होता है, तो वो आपको लिखना होता है, और इसके एक marks आपको मिलते है, तो total 4 question आते हैं, जितने भी आपके chapter से माल लो, हर एक chapter में से आपको एक-एक दिखने मिल जाएंगे, इसमें options होते हैं, तो यह आपके लिए plus point है, कि आपका answer जो भी निकलेगा, वो आप tally कर सकते हो, कि आपका सही आया कि नहीं आया, ठीक है, तो सबसे पहले, question number 1A, जो है, हमारा पहला question जो है, segment AB is a parallel to y-axis, segment AB जो है, वो y-axis से parallel है, and coordinates of point A are 1,3, मतलब जो AB segment है, उसका A point का coordinate दिया है, 1,3, then coordinates of B point can be dash, तो सबसे पहले तो मैं यह बना लेता हूँ, क्योंकि मुझे क्या बोल रहे है, कि segment AB is parallel to y-axis, तो मुझे पता होना चाहिए है, कि y-axis और x-axis है क्या, तो मान लो कि यहाँ भी मैं क्या करता हूँ, draw करता हूँ, x-axis and y-axis, ठ ठीक है, और यह मेरा क्या हो जाएगा, x-axis हो जाएगा, correct है, यह मैंने draw कर लिया, मान लो, ठीक है, अब यह क्या बोल रहा है, कि यह जो AB segment है, यह parallel है, y-axis के, तो y-axis के parallel मतलब यह जो y-axis है, उसी के parallel आएगा, लेकिन इस तरफ आएगा, कि इस तरफ आएगा, वो मुझे प यह 1 है, यह 2 है, यह 3 है, यह 4 है, जो भी है, आप कर सकते हो, 1, 2, 3, तो coordinates का है, 1, 3, मतलब x का 1 और y का 3 मतलब यह वाला point है, यह क्या है, आपके लिए a point है, कमझ में आ रहा है, roughly draw कर लाओ, जो कि आपको मैं थोड़ा सा दिखाने की कोशिश कर रहा, बाकि तो आप समझदा इसके palette में ही line बनेगा, मतलब यहीं से line बनेगा, यानि कि जो भी मेरा line बनने वाला होगा, जो भी मेरा line बनने वाला होगा, वो लगभग ऐसा बनेगा, straight, ठीक है, ऐसा बनेगा, तो अब मैं अगर option चेक करूँ, तो मेरा answer क्या आना चाहिए, कि मेरे को क्या पुछा है, कि यानि कि x का जो value है, वो 3 होना चाहिए, तो यहाँ पर अगर आप देखोगे, इस तरफ से अकर line पास होके जा रहा है, यह तो 1 और 2 के बीच में ही आ रहा है, मतलब जिसका भी value, x का value 3 दिया हो है, वो तो आई नहीं सकता, मतलब यह वाला option मेरा होई नहीं सकता, यह वाला option पास हो रही है, x के 1 और 2 के बीच में से पास हो रही है, तो कहीं ने कहीं मेरा जो line बनेगा, उसका x coordinate जो आएगा, वो 1 के आसपास ही आएगा, यह तो 2 के आसपास ही आएगा, तो यहाँ पर तो 3 दिया, यहाँ पर 3 दिया है, मतलब यह तो नहीं आ सकता, यहाँ पर 5 दिया था ठीक है यह एक्षिन में वन से पास होगा जो कि हमने आराम से इसको सॉल करके दिखा दिये मतलब एक चीज़ क्लियर बोल रखा था ना कि नहीं वह रखा था क्या रखा था बोलके कि आपको एक चीज़ पता है कि וाए यह धरी बनेगा यह लाइन कहा से पास हो रहा है वसके लियाइन के लिए बाकी हर एक चीज़ आपके लिए सिंपल है और कुछ भी परिशानी आप को नहीं होगी, हीख है, clear है, तो यह था आपके लिए सबसे पहला question, second question पर चलते, यहाँ पर आप ज्यान दोगे, ज्यान देना, second question पर, देखो, क्या बोल रहा है, out of the following, point dash lies to the right of the origin on x-axis, ठीक है, point, out of the following, point lie, point dash, मतब कौन सा point आएगा, इसमें से, जो, right of the origin of the x-axis, तो माल लो यहाँ पर भी मैं एक, coordinate system बनाता हूँ, ठीक है, यहोगे, आपके लिए y-axis, यह x-axis हो गया, ठीक है, x-axis और यह y-axis, ठीक है न, minus होता है, ठीक है? यहाँ पर आ गया 1, sorry, यह 1, 2, 3, यह 4, यह 1, 2, 3, 4, यहाँ पर minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, यहाँ पर minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, ठीक है? यह बीच में जो point होगा, यह क्या होगा? 0,0, बीच में जो point होता है, वो क्या होता है origin, 0,0, तो हमें क्या बोल रहा है, इसमें से कौन सा point है, जो उस origin के right में आएगा, ठीक है, तो right में आएगा, इसका मतलब kya होगा? इस origin के right में आएगा, वो भी किस पे, x-axis पैएगा, x-axis प्ैएगा, right में, इसका मतलब positive होगा, positive होगा, तो यहाँ पे सभी चीज़ देखो positive है गया, अगर आप देखोगे तो यह positive नहीं है, मतलब यह हमारा answer नहीं हो सकता, ठीक है, अगर आप देखोगे, point dash lies on the right of the origin, right of the origin मतलब x का value जो है, वो कुछ आना चाहिए, मतलब 1, 2 आना चाहिए, मतलब x का value 0 नहीं हो सकता, यह भी चला गया option, ठीक है, उसके बाद अगर आप देखो के right to the origin बोला है, तो कहीं नहीं x का जो value है, वो 1 आ सकता है, 2 आता है, 3 आता है, लेकिन जब वो x के ही line पर ही आएगा, तो y का value 0 होगा, तो जिसमें y का value 0 है, वो ही आपका answer है, तो y का value 0 किसमें ह इसमें है, मतलब option d is my correct answer, क्योंकि y का value जो है, इसमें 0 है, क्योंकि अगर ये कोई भी point, जब x के line पर ही होगा, मानलो इधर से x के line पर ही होगा, तो यहाँ पर 1 पर भी रहा होगा, मानलो, 1 पर रहा होगा, तो यहाँ पर y का value क्या है, 0, ठीक है, तो y का value 0 मतलब, x का value 2, y क सिम्पल है, logic की बात है, अगर आपने concept सीखा हुआ है, हमारे जो lectures हमने upload किये हुए, वह अगर आपने देखा हुआ है, आपको यह सब चीज़ पता है, तो आपको यह सब चीज़ बहुत easy लग रहा होगा, दोस्तों, clear है, चलो, चलते आगे, next question, क्या बोल रहा है, distance of point minus 3,4, देखो इसको ध्यान से, क्या यह, question number 3, समझ में आ रहा है की नहीं आ रहा है, बहुत easy question है, ठीक है, distance of point minus 3,4 from the origin is dash, ठीक है, मान लो, मैंने बना दिया यह, ठीक है, minus 3,4 है, मतब यह 1, 2, 3, और minus 3,4 कहा होगा, यह minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, ठीक है, और यह 1, 2, 3, 4, ठीक है, यह होगे आपका minus 3, और यह वाला point, यह होगे आपका minus 3,4, ठीक है, minus 3,4 यह वाला point है और origin यह वाला point है, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक आपको distance निकालना है, इतना distance आपको निकालना है, और obviously आपको पता है कि जब आपको distance निकालना है, तो we have the formula, distance formula, ठीक है, तो इसको हम लोग मैं आपे मिटाते हैं, इसकी, यह आपको समझाने के लिए था, इसकी जरोद नहीं हम लोगो, सीधा हम लोग distance formula लगाएंगे, ठीक है, तो फिर दो coordinates, किके point, समझ लोगो, इसका नाम है A, A point का है, minus 3,4, और जिस पे origin है, origin का है, O point, और इसका 0,0 होगा, ठीक है, तो यह आपके लिए होगा, X1, यह Y1, यह होगा, आपके लिए X2 और यह Y2, ठीक है, formula क्या होता है, distance का, जा है formula, X2 minus X1 the whole square, plus Y2 minus Y1 the whole square, बच्चे-बच्चे को बता है formula, सबने आपने पढ़ा होगा हमारे lecture video, X2 कितना है, 0 minus, X1 कितना है, minus 3, मतलब 0 plus 3 हो गया, इसका square, plus Y2 Y2 minus Y1, Y2 कितना है, 0 minus Y1 कितना है, 4, D whole square, ठीक है, solve कर लो, आपके answer आजएगा, तो D will be equal to what, 0 plus 3, यानि कि 3, 3 का square होता है, 9 plus, 0 minus 4 is minus 4, minus 4 का square is 16, यानि कि, आपके answer कितना आएगा, D is equal to under root of, 9 plus 16 is 25, तो D is equal to under root of 25, तो therefore D is equal to 5 unit, centimeter दिया आएके कुछ नहीं दिये, तो D का value आग निकालना था, कितना easy है, तो by using the distance formula, we had calculated the distance of A and O, यानि कि जो origin है, उसको हमने हराम से calculate कर दिया, clear, समझ में आ गया, तो ऐसे questions काफी ज़्यादा पूछे जाते हैं, exam में, confuse करने के लिए, वेकिन आपको बिलकुर अच्छी तरीके से ध्यान देके समझना है, अच्छे से आप 30 डिगरी with the positive direction of x-axis, ठीक है, x-axis का positive direction में, so the slope of the line, slope आपको निकालना है, ठीक है, आपको एक slope का formula पता है, that is nothing but slope, m is equal to 10 theta, या दे, m is equal to kya है, 10 theta formula है, theta का value पता ही आपको, कितना है, 30 डिगरी दिया हुआ जेको, 30 डिगरी, तो 10 30 का value निकाल लो, 10 30 डिगरी क्या होता है, नह नहीं आदे, कोई बात में, अगर आपको 10 का 30 का, 10 40, 10 45 का, 10 60 का value नहीं आदे, तो एक formula तो हम जानते ही है, 10 theta का मतलब, 10 theta का मतलब क्या होता है, sin theta by cos theta, तो sin 30 by cos 30, या आपको पता ही है, ठीक है, sin 30 का value क्या होता है, 1 by 2, ठीक है, cos 30 का कितना हो जाले होता है, root 3 by 2, ठीक है, a2, a2 cancel, कितना बचा, 1 by root 3, this is your answer, अधब 10 30 का value कितना होता है, 1 by root 3, आगया answer, 1 by root 3 है, इसमें, विल्कुल है, option number, c is the correct answer, ठीक है, तो option number c हमारा क्या हो गया, दोस्तों, correct answer हो गया, कि जो slope है, देखो slope generally क्या होता है, दो category से होता है, तो आपको दोनों का coordinates जिया होगा, तो y2 minus y1 upon x2 minus x1 करके, आप निकाल सकते हो, m का value, यानि slope का value, अगर आपको सिफ angle दिया होगा, तो आप directly m is equal to 10 theta, यानि 10 theta का value उसमें डालके, आप directly calculate कर सकते हो, तो यहाँ पे कोई coordinates नहीं दियते, सिफ angle दिया था, तो हमने angle का value 10 theta के साथ डाल दिया, आगया हमारा 1 by root 3, that is your correct answer, clear समझ में आ गया, clear है दोस्तो, आगे बढ़ जाए, यह हो गया हमारा question number 1 complete, जिसमें अलग-अलग 4 type के examples है, 4 अलग प्रकार के example थे, 4 को बहतनी तरीके से solve कर दिया, सही answer निकाला, और उसके बाद हमने option में भी tick किया, कि या आप देखो, सही answer हमारा आ रहा है, अब एक question आज समझना पड़ेगा, को लिनियर का मतलब क्या होता है, कि अगर आपके पास एक line है, ठीक है, और इसमें जो 3 points दिये हुए, A, B और C, तो मान लो यह A है, यह आपका B है कहीं बीच में, या फिर यह C है, ठीक है, यह 3 के कुछ points है, यानि कि A का coordinates क्या है, 0,2, इसका कितना है, 1 तो अगर मान लो ऐसा होता है, एक point इधर है, A, B point इधर है, ठीक है, और एक C point यहाँ है, ठीक है, तो क्या A की line पास होके जा रहा है, कि तीनों point से नहीं, दो line हो गया, एक ये line, एक ये line, एक ये line, तो इसके लिए यह क्या है, को लिनियर नहीं हुआ, तो हम लोगो यही प C का जो slope आएगा, तो A, B का slope और B, C का slope, दोनों equal है, तो समझ जाना कि भाईया, एक ये line में आएगे, लेकिन आगर दोनों का slope उपर नीचे, तो कहीं नगे दोनों का डामाडोल होने वाला, यानि उपर नीचे होने वाला है, तो वो एक line में पास नहीं होगा, मतलब वो को कोडिनेट से, तो slope का formula क्या होगा, Y2-Y1, upon X2-X1, ठीक है, क्या लगा हो formula, formula बंतब लगा दिया, क्या करेंगे अभी, calculation, कैसे करोगे, अब यहाँ पे कर आप देखोगे, यहाँ पे हो जाएगा, यह X1, यह Y1, यह आपका हो जाएगा, X2Y2, च्टा-च्टा-च्टा लिख जाएगा, Y2 कितना है, minus 0.5, minus Y1 कितना है 2, upon X2-X1, X2 कितना है 1, minus X1 है 0, तो यह कितना हो जाएगा, minus 2.5 upon 1, मतला हमारा slope कितना है, slope of AB is equal to minus 2 by 5 upon 2.5 upon 1 is nothing but minus 2.5, तो हमारा slope आ गया, AB का minus 2.5, यह आपको समझ में आ गया, clear, okay, अब एक और जो है हमारे पास, क्या है, slope of, AB निकाले, आप BC निकालेंगे, तो यह ही पर करते हैं, that is nothing but slope of BC, slope of BC का formula भी वही रहेगा, Y2 minus Y1 upon X2 minus X1, ठीक है, अब इसके लिए मेरा यह X1 हो जाएगा, यह X2 हो जाएगा, यह Y1 हो जाएगा, ठीक है, ना, sorry, यह X1 हो गया, यह, एक सेके, यह आपका Y1 हो गया, यह X2 हो गया, यह Y2 हो जाएगा, ठीक है, ना, value change हो गया, आप इसको भूल जाना है, एक को, क्योंकि BC देख रहे हो, आप BC का दिकाल रहे हो, X1, Y1, X2, Y2, formula क्या है, Y2-Y1 आपको X2-X1, चलो value डालो इसमें फटाफर से, क्या है, Y2-Y1, Y2 कितना है, 3, minus, Y1 कितना है, Y1 कितना है, minus 0.5, आनि, plus 0.5 हो जाएगा, ठीक है, all divided by, all divided by, अगर आप देखोगे, हाँ, डारेक हो जाएगा, ना, sorry, Y2-Y1, 0.5, हाँ, all divided by, हो जाएगा, X2-X1, ना, हाँ, तो यह हो जाएगा आपका, 3-0.5, यह हो जाएगा, आपका, 2-1, बराबर, X2-X1, 2-1, तो यह कितना हो जाएगा, बताओ, 3-0.5 is nothing but, 2.5, यहाँ पे हो जाएगा, 1, देख पारे हो, आप लोग बहुत इजी है, यह भी आप देख पारे हो, क्लियर, क्लियर है कि नहीं, दोस्तो, क्लियर है, 2,3, दीगा वैलू 2,3, यहाँ पे गरबड किया है, 2,3 है, ठीक है, ना, यह कि उड़ा, चेंज होएगा, देखो, यह 2,3 है, मैंने छोटा सा मिष्टेक कॉशन देखने के समय क्या रोदी थी, एक वैलू 0,2 है, 1 upon minus 5, 2 minus 3, बराबर, अब बराबर है, चलो, आप calculate करते है, आप calculate करते है, सोड़ा सा, हमारा क्या mistake हो गएता दोस्तो, यहाँ पे 2,3 है, मैंने सिर्फ 3 लिंदा, देखो, एक minus के sign के वे से भी mistake हो जाती है, तो गभी-कभी question जब आप question paper से देखके आपने answer sheet में लिखोगे, तो होगे, बिल्कुल ध्यान से देखना है, यह चीज, क्या बहुत रहा है, y2-3 है, तो minus 3 लिख दिया, फिर minus, y2-1 है, तो y2 लिख दिया, minus 3, फिर minus और y1 कितना है, y1, minus 0.5, तो लिख दो है, यहाँ पे minus 0.5, whole divided by क्या है, x2 minus x1, तो x2 का value कितना है, देखो, x2 का value 2 है, x1 का value 5, whole divided by 1, यानि इसका value आ जाएगा, minus 2.5, यानि कि, जो slope of BC आया, therefore, यह जो निकाला, आपने यह क्या निकाला, slope of BC, इसका value कितना आया, minus 2.5 आया, ठीक है, और अगर आप ध्यान से देखोगे, तो slope of ABB 2.5 आया था, और slope of BC भी क्या आ गया, minus 2.5 आ गया, तो हम लोग क्या ब to slope of BC, slope of AB जो है, वो slope of BC से बराबर है, तो अगर ऐसा होता है, तो हम लोग क्लियरली बोल सकते हैं, कि जो AB जो line होगा, वो parallel होगा, किस से, BC से, क्योंकि अगर कोई भी दो line, अगर एक दूसरे को parallel होगी, तभी उसके slope सेम आते हैं, तो यह दोनों slope सेम है, तो इसका मतलब मे एक line AB यह है, और दूसरे line है BC, ठीक है न, यह line है BC, यह भी एक दूसरे को parallel है, लेकिन अगर आप देखो कि तो इन दोनों में point B common है, मतलब यह B यहाँ पर जूर जाएगा, जाके, समझ लाए हो, यह point B जो है, वो क्या हो जाएगा, जूर जाएगा, तो यह जो point है, यही point ह तो यह क्या हो गया, ABC, मतलब यह 3 और एक ही line में आएगे, तो हम लोग clearly क्या बोल सकते हैं, कि कहीं न कहीं, since point B is common point, हम लोग क्या बोल सकते हैं, कि point B जो है, यहाँ पर एक common point है, और इसी के वज़े से हम लोग क्या बोल सकते हैं, कि जो दोनों line होंगे, वो एक दूसरे को overlap करेंगे, यानि, both the lines, both the lines are same, तो therefore, हम लोग क्या बोल सकते हैं, कि भाईया, जो line A, B, C है, ठीक है, तो therefore, A, B, C, जो होंगे, क्या होंगे, क्या होंगे, क्या होंगे, क्या होंगे, और हैंस, prove यह हमने prove करके दिखा दिया, तो they are collinear, just because, because A, B और B, C, दोनों के B का common point है, तो दोनों एक, दूसरे को जुड़ेंगे, और A, B, C, बन रहा है, इस तरीके से, तो obviously, तीनो point से एकी line पास हो रही है, एकी line है वो, तो इसका मतलब हो क्या होंगे, को linear, तो point A, B, C, R, को linear हम लोग क्लियरली बोल सकते हैं, ठीक है, clear दोस्तों, तो उमीद करता हैं कि आप सारी से बहुत ईजी तरीके से इस समझ में आ गया होगा, तो बस दोस्तों, आज के लिए फिर इतना ही जैसे मैंने बोला, कि हम लोग 2-3-3 questions सी करा रहे, अराम से हमारा chapter complete करना, यानि problem set, chapter के lecture videos तो already practice set वाले सब चीज हमने पढ़ा के रखे हुए, आप उसको भी देखते र देना, शेर करना आपने सभी दोस्तों के साथ, और फर्स टाइम चैनल पर आवे तो फटा फट से माल चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और साती में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, ठीके दोस्तों, तो जल्दी मिलेंगे फिर एक और नी वीडियो में, तब तक के लिए धूल कर देना आप है एक लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना.